हेलो दोस्तों, welcome back to another video. तो इस वीडियो में देख लीजिए, मैं आपको बताने वाला हूँ फ़ोनपे के बारे में। तो दोस्तों, बहुत से बंदे क्या करते हैं, बैंक अकाउंट ऐड करके देते हैं आपका फ़ोनपे में BinaAtm के, बट आप जब ट्रांजैक्शन करने जाते हो तो आपको upi pin लगता है जो कि आपके पास नहीं होता। और जो वीडियो में बताते हैं बंदे कि बस यार यूपीआई बनाने के लिए आपको बैंक अकाउंट ऐड कर देना है, जिससे कि आपका ट्रांजैक्शन ही कंप्लीट नहीं होता। तो इस वीडियो में मैं पूरा डिटेल बताने वाला हूँ, इसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ। तो वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देखते रहना। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर दीजिए। अगर आपको ट्रांजैक्शन करना है यूपीआई से तो आपको एटीएम के लास्ट डिजिट डालने पड़ते हैं वैलिडिटी के साथ में, जिससे क्या होगा, आपका upi pin सेट होगा। मगर आपके पास अगर एटीएम कार्ड ही नहीं है तो भाई upi pin कहाँ से डालेंगे? अगर आपको यूपीआई स्टार्ट करना है तो आपको तो upi pin लगेगा। तो जैसे ही आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे how to start PhonePe without ATM card, तो देख लीजिए बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, जिसमें बहुत से वीडियोस में ऐसा बताया है भाई ऐसा ऐड करो, अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो बस ओटीपी भेजेगा, आपको बैंक रजिस्टर सिलेक्ट कर लेना है। लेकिन भाई इसके आगे कोई भी नहीं बताता कि upi pin कैसे बनाना है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो आपका upi pin बनेगा ही नहीं भाई, एटीएम कार्ड लगता ही है यूपीआई बनाने के लिए। और दोस्तों, अगर आपको लेकिन स्टार्ट ही करना है यूपीआई BinaAtm कार्ड के, तो उसके लिए एक ट्रिक है। आपको सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन कर लेना है, यहाँ से आपको पेटीएम डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि आप देख रहे हैं पेटीएम सर्च करके इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको पेटीएम को ओपन कर लेना है। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैं पूरा डिटेल बताने वाला हूँ पेटीएम से आप कैसे स्टार्ट करेंगे। यूपीआई, गूगल पे, फ़ोनपे दोनों स्टार्ट हो गए आपके। तो सबसे पहले मैं पेटीएम ओपन कर लेता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं पेटीएम ओपन हो गया है। इसके बाद पेटीएम पे जैसे ही मैं टैप करूँगा, मैंने इसे लॉगिन कर लिया। आपको ऐसे ही लॉगिन कर लेना है सबसे पहले। अगर आपको नहीं पता लॉगिन कैसे करना है तो कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें बहुत से आपको ऑफर्स भी मिल जाएंगे, पहली बात, और दूसरी बात आपका यूपीआई भी स्टार्ट हो जाएगा। अब सबसे पहले आपको जो है ब्लू आइकन दिख रहा है, सबसे ऊपर ब्लू वाली जो बार दिख रहा है, इसको आपको राइट में स्वाइप कर देना है। राइट में स्वाइप करने के बाद नियर बाय केवाईसी पॉइंट पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके लोकेशन अलाउ करने बोलेंगे, इसे ओके कर देना है। फिर से इसे ओके कर देना है। जैसे ओके करेंगे तो ये आपको एक प्रीफर्ड पार्टनर करके एक मोबाइल शॉप ही देगा, जहाँ पे जाके आपको आधार दिखा के आपका वेरिफिकेशन करवा लेना है। जैसे ही आप वेरिफिकेशन करेंगे आप पेटीएम के वेरीफाइड मेंबर बन जाएंगे, जिससे कि आपको बहुत सी चीज़ें अनलॉक हो जाएंगी, मंथली ट्रांजैक्शन लिमिट बढ़ जाएंगी। अब इसके बाद कैसे स्टार्ट करना है यूपीआई, बहुत से बंदे सोचेंगे यार upi pin कैसे लगाना है। तो सबसे पहले जैसे ही आपके नाम के बाजू में आप आइकन पे टैप करेंगे, ऐसे वेरीफाइड का साइन आ जाएगा कैशबैक के लेफ्ट में। जैसे ही कैशबैक के बाजू में आपका वेरीफाइड का साइन आ जाएगा, इसके बाद आपको क्या करना है, simply recharge and pay bills के साइड में जो बैंक है इस पर टैप कर देना। जैसे इस पर टैप करेंगे, मैं इसे फिंगरप्रिंट में लगा के रखा है, इसे अलाउ कर देता हूँ। जैसे मैं लॉगिन कर लिया, देख लीजिए मुझे पेटीएम पे पेटीएम पेमेंट्स बैंक का एटीएम कार्ड मिल गया है, जिससे मैं ट्रांजैक्शन कर सकूंगा। अब मुझे एटीएम कार्ड मिल गया, अब क्या करना है, सिंपली आपको फ़ोन पे ओपन कर लेना है, जिसमें आपको यूपीआई स्टार्ट कर लेना है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मैं फ़ोन पे फिंगरप्रिंट लगा के फ़ोन पे ओपन कर दिया। अब इसके बाद बैंक अकाउंट कैसे ऐड करना है तो सिंपली आपको फ़ोन पे में लॉगिन कर लेना है। अगर नहीं पता कैसे करना है तो कमेंट करके बता दीजिए, मैं डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। इसके बाद स्विच के साइड में जो माई मनी है इस पर टैप करना है। इसके बाद बैंक अकाउंट्स पे टैप कर देना है। जैसे ही आप बैंक अकाउंट्स पे टैप करेंगे, देख लीजिए मेरा Paytm payments bank account added है। अब इसे कैसे ऐड करना है फिर से आपको मैं ऐड करके बता देता हूँ। ऐड न्यू बैंक पे टैप करके आपको यहाँ पे क्या करना है, पेटीएम पेमेंट्स बैंक सर्च कर लेना है। जैसे पेटीएम पेमेंट्स बैंक सर्च करेंगे, इस पर टैप करके यह अकाउंट डिटेल लेगा और इसका सिंपली आपका अकाउंट ऐड, इसे अकाउंट एडिट सक्सेसफुली कर देगा। इसे डन कर देना है। वैसे ही आपका पेटीएम पेमेंट्स बैंक ऐड हो जाएगा। तो ये थी एक मेथड जिससे आप यूपीआई स्टार्ट कर सकते हैं। और और दोस्तों दूसरा कोई भी चांस नहीं है कि आप दूसरे बैंक्स का यूपीआई स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी वीडियो मिली तो उसमें बस यही बताते हैं कि भाई यार बैंक अकाउंट ऐड करो और उसके बाद ट्रांजैक्शन हो जाएंगे, बट ट्रांजैक्शन के लिए आपको upi pin लगता ही है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।